का अव होप आप सभी काफी अच्छे होंगे एंड आज हम आपके लिए चोटी सी इंफोर्मेशन होने के साथ काफी बड़ी इनफोर्मेशन आए यह कि जैसे अभी आपने देखा होगा कि जो भी आपका डिपार्मेंट है ही माचर प्रदेश इस एलिमेंटरी एड्यकेशन शिमला उन्हों एक नोटिफिकेशन जो आपके पास रिलीज की थी जिसके तहित जो है कुछ बहुत है जो है जिन्हें आपके पास भरा जा रहा है और देखेंगे यह कितनी बहुत हैं सिजेट टॉटल एंड़ अगर आप इन टोटल बहुत हैं को मिलेगी जब आपने एक चीज़ बात कहीती कि जो आपके पास लाइब बकैंसिस यानि जो कमिशन के थूब कैंसिस भरी जानी थी उन्हीं के पार्ट है तो अगर आप देखेंगे तो आपको पता है फिफ्टी फिफ्टी का क्राइटीरिया रहता है फिफ्टी परसेंट जो आपके पास कमिशन के थूब भरती होगी बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो कि अभी वेट कर रहे थे कि उनका क्योंकि बैच का नंबर आने वाला था और कौन से बैच की बारी आएगी उसकी भी बात करेंगे कौन सा बैच आपके पास चल रहा है तो यहां पर देखेंगे हर एक कैटागीरी आपको देखने को मिलेगी यूर 13, EWS हो गया, SC हो गया, SC BPL हो गया, SC WFF आपके पास हो गया, OBC हो गया, OBC BPL, OBC BFF ठीक है, ST BPL, ST हर एक कैटागीरी के बेकैंसी है यहीं पर आगर आप TZT Medical में देखोगे तो SC, ST and OBC की ही आपको सिर्फ बेकैंसी देखने करें, ताकि अगर उनका नाम यहाँ पर आता है, तो काफी अच्छी बात है, इसमें आप TZT Arts के लिए जो R&P Rules है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, Age Limit यहाँ पर mention की गई यह आपके पास 800 से लेकर 45 तक, इसी के बीच में आप क्या कर सकते हो, Continuously, जो आपको इंटर्व 50%, 45%, 1 year, 2 year की बीच, सिर्फ इनी की बात हैं, आपके पास कही गई है, क्योंकि इसमें रूसा की कोई भी आपके पास जो बो लिमिट नहीं है, क्योंकि रूसाल साइम था नहीं, तो काफी पहले के बैच है, तो मेन यहाँ पर है बैच वाइस लिस्ट, तो जो हम यहाँ पर आपके साथ शेर करने चाहते थे, जिसलिए वीडियो हम यहाँ पर बना रहे हैं, बहुत से बच्चों ने देख भी ली होगी, तो आप देखो कि पहले कैटागरीज बाइस है, आपके पास TCT Arts, TCT Non Medical, TCT Medical, यह आप देखो कि बहुत सी चीज़ने खाली यहाँ पर, खाली का और जिनके बैच यहाँ पर नहीं है, वो एक्सचेंज से अपडेट होंगे, तो फैसलिए अगर आप आर्ट की बात करेंगी, तो इसमें OBC के बैच की बात करें, तो जुलाई 2003 में है आपके पास, एस्टी की बात करें तो जुलाई 2004 में है, और यह जो आपके पास है Freedom Fighters के यह अभी यहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है, तो यहाँ पर अगर आप यूर की भी बात करें, तो आपको पते ही बैच मैक्सम आगे रहते हैं, तो यह अराउंड आपके पास 2000 and 2002 के आसपास जो यह बैच चीज है वो चले होंगे, आरे, है ना, यही चीज अगर आप करेंगे, सर उस टाइम तो EWS थाई नहीं, अरे, जो बच्चे उस टाइम ब्याड की हुई, अगर उनके पास है, तो उनको बहां से कंसेडर किया जाएगा, ओवी सी की बात करें, तो अगस्ट 2002 में है, स्ट की बात करें, तो आपके पास यहाँ पे 2005 में है, ठीक है, और स्ट है, वो किसी और जॉब में लग गए हूँ, जो डाटा उनके पास होगा, बहीं से वो क्या करेंगे, उनको उठा लेते हैं, यहीं पर BPL की बात करें, तो BPL में आपके पास OBC से रिगार्डिंग 2004 में है, स्ट की बात करें, 2007 में है, यहाँ पर देखेंगे स्ट में तो आपक से बैच चला हुआ है, जहां तक हमारे पास जो पृवियस डाटा था, ठीक है, बाकी आप टूडेट हैं, आपके पास, आपके पास और यह सारे बैचिस काफी क्लोज होते है, यहीं जैनी, जतना आपके पास जरनल का बैच होता है, उसी के क्लोज जोंग वो सारे बैचिस exist करते हैं चाहें आप यहां से नॉन डीकल से भी इसका आईडिया लगा सकते हैं यहां से आप देख सकते निइन इन्य को बाकि आगे ही ई-वस्थांट है थू है में तु दू में है थू आगे ही यह देख का बैच एक दो साल आगे होता है नौन मेडिकल से और यही आर्स की बात करने तो इनका बैच भी अराउंड एक या दो साल का ही डिफरेंस से ज्यादा नहीं है तो सिर्फ जो जिन बच्चों ने उस टाइम की हुई है वो तो चलो उनके लिए फाइदा है लेकिन जो अब मज आईए आप कमिशन की त्यारी कीजिए ठीक है तो यह लेटेस इंफॉर्मेशन थी बाकी आपके पास यह और वांट ट्वांटी सेकेंड फैब को आपके पास आई है बहुत से बच्चों तक है पहुंच भी चुकी होगी और जिन तक नहीं पहुंची है तक हमने पहुं